हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी का स्वागत है फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज मैं आपको दिखा रही हूँ jawahar kala kendra में लगी हुई garden bazaar. आप यहाँ पे ज़रूर आइएगा, बहुत ही अच्छे और बहुत ही सुंदर यहाँ पे Plant हैं। Garden bazaar लगी हुई है jawahar kala kendra के गेट नंबर दो है, उससे आप अंदर जाएंगे। थोड़े से अंदर जाने पे आपको एक गेट दिखेगा और आपको यहाँ पे कई सारे Plant दिखेंगे। इतने सुंदर सुंदर यहाँ पे Plant हैं कि आप इनको देखे बिना नहीं रह पाएंगे। तो ये देखिए, अडेनियम यहाँ पे कई टाइप्स के हैं, बहुत टाइप के अडेनियम की शॉप लगी हुई है। छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा अडेनियम यहाँ पे है। मैंने यहाँ पे एक सौ बीस रुपये से लेके दस हज़ार तक का अडेनियम देखा और जो दस हज़ार का अडेनियम था यहाँ पे वो पूरा चालीस साल पुराना था और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। अगर आपको छोटे अडेनियम के Plant चाहिए वो भी आपको मिल जाएंगे और अगर बड़े चाहिए वो भी मिल जाएंगे। और इस टाइप की जो चीज़ें होती हैं जो डेकोरेशन के काम में आती है गार्डन के, ये भी यहाँ पे है। इसकी भी यहाँ पे हर वैरायटी है। आपको ये भी यहाँ पे दस रुपये से लेके हज़ार रुपये तक मिल जाएंगे। ये देखिए, ये छोटे छोटे से जितने भी हैं ना, ये दस दस रुपये के हैं और सब में यहाँ पे इनकी नेम प्लेट भी लगी हुई है। दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, बहुत सारे इनके यहाँ पे रेंज लगे हुए हैं। तो देखिए, बहुत ज़्यादा खूबसूरत खूबसूरत सी चीज़ें हैं। और अगर आपका बजट कम है तब भी आप यहाँ से कुछ ना कुछ ले सकते हैं और ज़्यादा बजट है तब भी आपको यहाँ पे कुछ ना कुछ मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे हर बजट का सामान मिल रहा है। ये देखिए, काफ़ी डेकोरेशन का तो यहाँ पे बहुत सारा सामान है। अगर आप अपने गार्डन को डेकोरेट करना चाहते हैं नई नई चीज़ों से तो आप यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सामान यहाँ से ले सकते हैं। बॉन्साई यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। सब जो सबसे ज़्यादा बॉन्साई यहाँ पे हैं वो जेड Plant के हैं। छोटे से लेके बड़े-बड़े बॉन्साई यहाँ पे हैं और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत खूबसूरत से बॉन्साई आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। फ्लावरिंग Plant भी यहाँ पे काफ़ी सारे हैं। ये देखिए, इतना खूबसूरत यहाँ पे गुड़हल का फूल था। ये देखिए, बहुत ही सुंदर था और जो उसके फ्लावर थे काफ़ी ज़्यादा बड़े थे। और जो ये गुड़हल यहाँ पे बता रहे थे ये डेढ़ सौ रुपये का एक Plant था। काफ़ी अच्छा Plant है और जो इनके फ्लावर का साइज है बहुत ही ज़्यादा बड़ा था और ये मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया। और डेकोरेशन का तो सबसे ज़्यादा मुझे यहाँ पर सामान डेकोरेशन का ही दिख रहा था। तो ये देखिए, बहुत सारी डेकोरेशन की चीज़ें हैं, बॉन्साई है और यहाँ पे लोटस भी है। अगर आप लोटस के Plant लेना चाहते हैं तो वो Plant भी यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। छोटी-छोटी सी बहुत सारी दुकानें लगी हुई हैं। आपको छोटा बड़ा कैसा भी Plant चाहिए सब Plant आपको यहाँ पे मिल जाएगा। कोलियस भी था। कोलियस यहाँ पे जो बड़े साइज का था ये एटी रुपीज़ का बता रहे थे। ये देखिए इस तरह का।
और यहाँ पे कोकोडामा भी बनाए हुए थे, ये देखिए इस तरीके से कोकोडामा बने हुए हैं। और यहाँ पे भी एक Pot पे अडेनियम रखे हुए थे और वो 120 का एक बता रहे थे। और ये देखिए ये बर्ड हाउस है, ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहे थे। ये देखिए बहुत अच्छा इनमें काम किया हुआ है, डेकोरेशन के हिसाब से तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। हैंगिंग Pot भी यहाँ कई तरीके के थे और साथ ही यहाँ पे कैक्टस की भी काफ़ी ज़्यादा वैरायटियाँ थी। और यहाँ पे कंपोस्ट भी बिक रही है, काफ़ी सारी यहाँ पे कंपोस्ट रखी हुई थी। और ये देखिए जेट Plant की इस तरीके से टॉपियारी बनाई हुई है, ये भी देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहे थे। और ये देखिए इस तरीके के स्टोन रखे हुए हैं, छोटे बड़े, ये देखिए खंगर हैं। और अगर आपको बहुत ही एक्सपेंसिव Pot चाहिए, बहुत ही ज़्यादा अच्छे, तो ये रखे हुए हैं। जो ये Pot हैं ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत थे, तो ये 750, 800, 900 इस तरीके के थे। और ये देखिए काफ़ी अच्छे स्टैंड थे, तो जो ये स्टैंड थे ये काफ़ी ज़्यादा मजबूत मेरे को लगे, मैंने इनको दबा के देखा तो काफ़ी अच्छे थे। और ये जो स्टैंड है ये 3000 का था। ये देखिए जो लकड़ी वाले स्टैंड आते हैं वो भी यहाँ पे थे। और ये देखिए ये स्टोन के Pot भी यहाँ पे हैं। कैक्टस और स्नेक Plant की भी कई सारी आपको यहाँ पे वैरायटी देखने को मिलेगी। आपको यहाँ हर Plant देखने को मिलेगा, हर जो रेट है वो भी बिल्कुल सही है सबकी, कोई ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा रेट है। ये देखिए जेट Plant तो आपको बहुत ही ज़्यादा दिखने वाला है यहाँ पे। इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा बड़ी मार्केट लगी हुई है। देखिए गुलाब रखे हुए हैं, बहुत सारे कलर के यहाँ पे गुलाब थे। ये देखिए जेट Plant की कितनी खूबसूरत सी टोपियारी और बॉन्साई बनाई हुई है, ये बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही थी। ये देखिए यहाँ पे सब्जी और फूलों की पौध मिल रही थी और दस रुपये की एक पौध थी। और जो पौध थी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, हेल्दी पौध है, तो आप यहाँ से इन पौध को ले सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पे आते हैं तो आपको बहुत सारा सामान यहाँ पे मिलेगा, तो आप यहाँ पे ज़रूर आइएगा। और थोड़ा बहुत चीज़ें मैंने भी ली हैं, ज़्यादा तो मैंने कुछ नहीं लिया। दो मैंने ये मिर्च के पेड़ लिए हैं और ये पेड़ मुझे दस दस रुपये के मिले हैं। ये देखिए दस दस रुपये के मुझे ये मिर्च के पेड़ मिले। और मैंने ली है यहाँ पर से एक सदाबहार का पेड़, बहुत ही खूबसूरत इसका कलर है। ये देखिए ऑरेंज कलर का है। ये फ्लावर खिले हुए थे लेकिन फ्लावर घर आने तक टूट गए, तो ये मुझे बीस रुपये का मिला। तो अगर इसमें बहुत सारे कलर हैं वहाँ पर, अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। और ये पोल्का डॉट है, ये भी बीस रुपये का एक है, काफ़ी अच्छा Plant है इसका। तो जो छोटी छोटी फ्लावर की पौध है ना, अच्छी वाली जिसमें फ्लावरिंग हुई है, वो बीस बीस रुपये की मिल रही है। और ये इस तरीके के मैंने ये छोटे छोटे मिनिएचर हैं जो गार्डन में छोटे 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 ये काफ़ी अच्छे लग रहे थे, तो ये दस दस रुपये के एक हैं। तो कुछ कुछ सामान आपको वहाँ पे बहुत ही कम रेट में मिलेगा, दस बीस रुपये में मिल जाएगा। ये देखिए ये छोटी सी हट है।
और एक लिया है मैंने ये फ्लावर सीड, ये पिल्टूनिया का है, हाइब्रिड का है और ये तीस रुपये का एक है। अगर आपको कुछ Plant या Pot या फिर सीड लेने हैं तो वहाँ पर ज़रूर जाइए, आपको कम से कम रेट में भी मिलेंगे और अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा रेट का लेना चाहते हैं वो भी आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।